तो सभी बच्चों का हार्दिक स्वागत है। ऐसा हम आशा करते हैं कि आप सभी का एग्जाम बेहतरीन गया होगा और आप सब फ्यूचर डॉक्टर बनने वाले हैं। तो चले बच्चों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं full length test paper three physics का पेपर डिस्कस करेंगे। चले स्टार्ट करते हैं बच्चों। तो देखते हैं बच्चों की कौन सा फर्स्ट प्रॉब्लम आया हुआ था। ये है बच्चों पहला सवाल। A car covers the first half distance between two places. ऐसे तो दो प्लेसेस है ना बच्चों, हाँ वन सेकंड बच्चों। तो ये ऐसे अवेलेबल है, ये कार है, ठीक है, कार यहाँ से यहाँ जा रहा है, ये आपका एस डिस्टेंस है, ठीक है, और ये पॉइंट डी है। देखो क्या दे रखा है, यहाँ से यहाँ जाने में एस बाई टू है और ये बच्चा क्या है, S by two. Average speed पूछा है बच्चों, तो एवरेज स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, average speed is equal to total distance divided by time. तो क्या लिखेंगे, S by two plus S by two forty sixty, ठीक है। तो बच्चों अगर इसको आप सॉल्व करते हैं तो ये बच्चों आता है फोर्टी एट किलोमीटर पर आवर, ठीक है बच्चों। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। वन, ठीक है, सॉल्यूशन क्या होगा बच्चा लोग, वन। तो इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है। चलो क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या दे रखा है। Rigid ball of mass M strikes a rigid wall. ये बॉल है, यहाँ से आके टकराता है, सेम वेलोसिटी से आता है, तो इंपल्स क्या होगा इस तरह का सवाल में। तो बच्चों याद रखना है इस तरह के प्रॉब्लम में वॉल के साथ अगर कोलिजन होता है, impulse is equal to change in momentum. तो एंगल पे जब कोलिजन होता है तो चेंज इन मोमेंटम क्या लिखना है, twice M V cos theta. Yes बच्चों फॉर्मूला है। तो C two M V cos theta देखिए यहाँ से सिक्सटी डिग्री लिखिए, तो two M V into half कर लीजिए, कैंसिल कीजिए, एम वी है ना, एम वी आ रहा है। तो कौन सा ऑप्शन बेस्ट है बच्चों, option number one is the correct one. Option number one जो है वह बेस्ट ऑप्शन है, ठीक है। Impulse is equal to change in momentum. चलो क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए। The moment of inertia of a disc of mass m and radius r about an x about an axis lying in the plane, plane में है, तो ऐसे बना लेंगे फिगर ना बच्चों। इसके अबाउट क्या होगा, टेंजेंशियल ही है ये ऐसी। तो क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सेंटर ऑफ मास से ये वाला, ये प्लेन में है, तो ये इसका distance d is equal to R लिखेगा, ये आईसीएम हो गया, ठीक है, और मास तो एम दे रखा है डिस्क का। तो बच्चों क्या लिखेंगे, इसके अबाउट हमको निकालना है, इसके अबाउट निकालना है, तो क्या लिखेंगे, I is equal to I C M I C M plus M D square according to the formula बच्चों, I is equal to I C M. तो प्लेन में क्या होता है डिस्क का, M R square by four, क्या होता है, M R square by four plus M R square. तो बच्चों ये आ जाएगा आपका five M R square by four, क्या आएगा बच्चा लोग, five M R square by four आ रहा है। तो टिक कीजिए five M R square by four, ये ऑप्शन नंबर थ्री। आई होप आपको आ रहा होगा समझ में, आपने ऐसा ही किया है, एग्जैक्टली सेम मेथड को फॉलो किया है। Now question number four, the gravitational potential on the surface of earth of mass. देखो ये अर्थ है, अब इसके सरफेस पे यहाँ पे पोटेंशियल क्या होगा, तो earth behaves like a solid sphere, earth behaves like a solid sphere, ठीक है। तो सॉलिड स्फीयर केस में क्या पोटेंशियल होता है सरफेस पे, बस फॉर्मूला लिखिए। तो फॉर्मूला बच्चों क्या होता है, minus G M by R, क्या होता है, minus G M by R. Option number third is the correct one, option third पे टिक करना है, डॉक्टर बनना, ठीक है। डायरेक्ट फॉर्मूला बेस्ड सवाल था, आपको परेशानी नहीं उठाना है। नाउ क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, if the coefficient of linear expansion of a metal is, yes alpha दे रखा है वन टू थ्री फोर, ये अल्फा दे रखा है। इंक्रीज इन टेम्परेचर पूछा है, अगर लेंथ जो है टू परसेंट से इंक्रीज हुआ है, ठीक है, टेम्परेचर पूछा है कितना, तो बच्चों कौन सा बेस्ट तरीका होगा, डेल्टा एल, ये फॉर्मूला यूज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे फाइनल लेंथ कितना हुआ, तो फाइनल लेंथ क्या हो जाएगा, यहाँ से आ जाइए एक बार देख लेते हैं। फाइनल लेंथ दो परसेंट ज़्यादा है तो कैसे लिखते हैं परसेंटेज में, L plus two hundred into L, fifty one by fifty. Increase कितना हुआ, फाइनल माइनस इनिशियल करेंगे कितना आ जाएगा, ये वाला इंक्रीज आ जाएगा वन बाई फिफ्टी एल, ये हो गया बच्चों डेल्टा एल हो गया। अब अगर आपको टेम्परेचर निकालना है तो क्या लिखेंगे, temperature is equal to, formula तो जानते हैं, delta L by L alpha. Value put करो, वैल्यू पुट करने के बाद सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, थाउजेंड केल्विन आएगा। वैल्यू पुट करने के बाद क्या आता है बच्चा, थाउजेंड केल्विन। चले जाइए ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट है, थाउजेंड केल्विन पे जाना है और उसको आपको टिक कर देना है। Now question number six, a body oscillates with simple harmonic motion according to the equation x is equal to 5 cos 2 pi t plus pi by 4। बच्चों पूछा इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, तो आप क्या करेंगे, आप वैल्यू पुट करेंगे 5 cos 2 pi t की जगह क्या पुट करना है, 1 पुट करना है, तो 1 लिख दीजिएगा। तो 1 प्लस pi by four. तो बच्चों क्या होगा, फाइव कॉस ये आ जाएगा आपका two pi plus pi by four. तो बच्चों यहाँ से आ जाएगा फाइव, देखिए cos, cos three sixty plus theta क्या होता है, कॉस थीटा होता है, तो कॉस पाई बाई फोर। तो बच्चा इसका आंसर होगा फाइव रूट टू, क्या होगा फाइव रूट टू आपको देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर फोर पे जाना है बच्चों और डॉक्टर बन जाना है, फाइव रूट टू मीटर पे आपको टिक करना है, ठीक है। नाउ क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, तो सेवन में क्या दे रखा है बच्चा, capacitor two microfarad, one microfarad, five microfarad, ten volt, ten volt. बच्चा पूछा find the charge on two, इस पे चार्ज पूछा। देखिए इस तरह का सवाल बनाने का एक तरीका है, क्या यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या मान लेंगे जल्दी से, कॉमन है जीरो वोल्ट जीरो वोल्ट, यहाँ पे मानेंगे हम टेन वोल्ट, यहाँ भी मानेंगे जीरो वोल्ट, तो ये होगा टेन वोल्ट। बच्चों आप इस जगह का पोटेंशियल भी निकाल लो विद द हेल्प ऑफ क्या निकालेंगे, के सी एल, ऐसे लिख दीजिएगा, ठीक है, Q one Q two Q three. तो sum of charges incoming is equal to outgoing. चलिए ये वाला तरीका आपको आ चुका है, इस पे वैल्यू पुट करना है। और क्यू कैसे लिखते हैं, C into V, potential difference, C into V. चलिए देखें, तो वही तरीका को फॉलो करते हुए आपको लिखना है यहाँ पर। ये हो गया बच्चा भी। Now applying conservation of charge, तो यहाँ से यहाँ चार्ज, यहाँ से यहाँ चार्ज, यहाँ से यहाँ चार्ज गया, तो पहला चार्ज ये गया, तो क्या लिखना है, V minus ten, V minus ten into one plus V minus zero into two plus V minus ten into five. तो बच्चों ये आता है <laughs> सेवन पॉइंट फाइव वोल्ट आता है। तो चार्ज कितना होगा, ये आ गया, तो चार्ज क्या होगा, सी इंटू वी कीजिए, कितना आएगा फिफ्टीन माइक्रो कूलम। क्या आएगा फिफ्टीन माइक्रो कूलम देखने को मिलता है कि जो ऑप्शन नंबर थर्ड है। क्या ऑप्शन नंबर थर्ड। तो आई होप आपको समझ में आया होगा इस तरह का सवाल बनाने का तरीका है कंजर्वेशन ऑफ चार्ज के सी एल आपको लगाना चाहिए। Now question number eight, a carbon film resistor have colour code. अच्छा colour green black violet gold दे रखा है, तो बच्चों क्या होगा, तो बच्चों इसको थोड़ा याद रखिएगा, आपको याद होगा ही कलर कोड। तो दे रखा है यहाँ पे ग्रीन ब्लैक वायलेट, तो क्या होता है फाइव जीरो सेवन ये होता है ना, और गोल्ड का क्या होता है टॉलरेंस फाइव परसेंट। तो ये दो नंबर को पहले लिखते हैं हम लोग एज ए अ बी, ए और बी, और ये मल्टीप्लाई होता है टेन टू पावर सेवन, तो इतना लिखेंगे। प्लस माइनस वेरिएशन होता है गोल्ड का फाइव परसेंट, ठीक है। अब इसको मेगा में लिख दीजिए, इस प्रकार से क्या आएगा five hundred plus minus five percent mega ohm, है ना। तो ऑप्शन नंबर वन पे जाना है और आपको टिक कर देना। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए।
क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या दे रखा है, proton beam enters a magnetic field of, magnetic field दे रखा है, वेलोसिटी दे रखा है, ई बाई एम दे रखा है, रेडियस पूछा तो रेडियस क्या होता है, M B by Q B. चलो देखो फॉर्मूला आप जानते हैं बस आ, तो we by क्या करना है, Q by M into B, बस फॉर्मूला पुट करना है, ठीक है। तो ये इसका फॉर्मूला हो गया, बस आपको यहाँ पे वैल्यू पुट करना है। तो वैल्यू क्या लिखना है, R is equal to, R is equal to M B by Q B, E by M, yes, यहाँ पे वैल्यू पुट करना है। ये देखिए दे रखा है वैल्यू। तो after putting the value we get the answer hundred metre. क्या मिला बच्चा हम लोगों को, हंड्रेड मीटर इसका आंसर मिल रहा है। Option number four is the correct one. तो फोर पे जाना है, उसको टिक कर देना है। Now question number ten, a thin semi a thin semi circular conducting ring. अच्छा एक रिंग अवेलेबल है ये सेमी सर्कुलर, ये फ्री फॉल करता है बच्चों, तो क्या होगा मैग्नेटिक फील्ड में, क्या अभी इसके, इसके अक्रॉस होगा, इंड्यूस्ड ईएमएफ क्या होगा। तो भाई हम जानते हैं कि induced EMF is equal to, चाहे स्ट्रेट कंडक्टर हो चाहे कर्व हो, हमको यही लिखना है, लेंथ वेक्टर बनाना है। तो इस केस में लेंथ वेक्टर ये होगा, इस केस में लेंथ वेक्टर हमको ये बनाना पड़ेगा। तो ये कितना होगा, ये सेंटर हो गया, तो ये लेंथ वेक्टर आएगा ट्वाइस are आएगा। तो बच्चों यही आंसर लिखेंगे आप। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, B V into twice R, ये रिजल्ट हो गया, ठीक है। ऑप्शन में देखिए तो ऑप्शन में ये नहीं है, ये भी गलत है, ऑप्शन नंबर फोर दिख रहा है, option number four is the correct one. और डायरेक्शन ये निकालना है <clears throat> कि कौन सा एंड, कौन सा एंड हायर पोटेंशियल होगा। इसके लिए क्या करेंगे आप, राइट हैंड रूल इस्तेमाल करेंगे। ये क्या मैग्नेटिक फील्ड, ये क्या डायरेक्शन ऑफ मोशन, और ये है ना। तो लेट सपोज अगर ऊपर जाता, जो ऊपर जाएगा उसको उल्टा होगा, अगर ये ऊपर जाता तो ऊपर वाले केस में पी क्या होगा, हायर होगा, नीचे जा रहा तो आर हो जाएगा, ये होगा हायर और ये होगा लोअर पोटेंशियल। तो ऐसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अलेवन देखिए। The resonant frequency of a circuit is omega if inductance is double. चल resonant frequency कितना होता है, वन बाई एल सी लिख दीजिए। Now new frequency, तो बच्चों दे रखा है कि अगर आप इसको डबल करते हैं इंडक्टेंस को तो ट्वेल्व लिखिए, और इसको फोर टाइम्स करते हैं तो बच्चों यहाँ से आ जाएगा एट, और ये एल सी कर लीजिए। तो बच्चों आंसर यही होगा रूट अंडर एट ओमेगा, तो टू रूट टू कर लीजिए, ठीक है, टू रूट टू, ठीक है। तो यहाँ पे आइए ऑप्शन नंबर वन दिख रहा है, omega divided by two root two पे जाना है और इसको टिक कर देना है। नाउ क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे चले जाइए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिए बच्चों क्या बोला है, ए बॉम्ब इनिशियली एट रेस्ट, ये बॉम्ब है, ये बॉम्ब आपका रेस्ट में, और ये तीन पार्ट में एक्सप्लोड करता है। पार्ट नंबर वन।
part number two, part number three, तीनों पार्ट का बच्चों मासेस बराबर है। तो जब भी किसी बॉम्ब का एक्सप्लोजन होता है तो आपको ये याद रखना है कि उस केस में लीनियर मोमेंटम हमेशा कंजर्व होता है, क्योंकि इनिशियली रेस्ट में है तो इनिशियल लीनियर मोमेंटम जीरो होगा, तो फाइनल भी लीनियर मोमेंटम इनिशियल के बराबर होगा जो कि जीरो देखने को मिलेगा। बस क्या करना है, तीनों का मोमेंटम आपको ऐड करना है और इसको इक्वल टू जीरो लिख देना है। तो अगर हम इसमें वैल्यू पुट करते हैं, जो कि यहाँ पे वैल्यू अवेलेबल है, equal masses, equal masses, equal mass, velocities are given, velocities are given, put करेंगे तो बच्चों क्या आएगा, v equal v vector is equal to minus two i cap plus two j cap, है ना। ऑप्शन नंबर थ्री पे जाइए, उसको टिक कर लीजिए, ऑप्शन नंबर थ्री इसका बेस्ट आंसर है। चलिए question number thirteen, now for satellite revolving in orbit around the earth the ratio of magnitude. देखिए कोई सैटेलाइट है, ये अर्थ है, अर्थ के चारों तरफ कोई सैटेलाइट अगर घूमता है, अब इसका पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी के बीच रिलेशन क्या होगा, तो बच्चों आपको याद रखना है कि kinetic energy is equal to negative of total energy which is equal to negative of potential energy by two, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड पूछा है, तो magnitude of kinetic energy is equal to potential energy by two लिख दीजिए। तो potential energy upon kinetic energy is equal to बच्चों क्या होगा, टू इज टू वन होगा। क्या होगा, टू इज टू वन देखने को मिलेगा। इसको आपको टिक करना है, टू इज टू वन, ये ऑप्शन नंबर टू जो है ये करेक्ट है। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे ध्यान दीजिए, क्या दे रखा है, the height at which acceleration due to gravity will become one by fourth of its value on the surface. मतलब किस हाइट पर, अर्थ ये है बच्चों, किस हाइट पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जो है वन बाई फोर्थ हो जाएगा। तो इसका जो बच्चों फॉर्मूला होता है, ये अर्थ है, ये रेडियस है, इसका मास है, ठीक है। तो बच्चों फॉर्मूला क्या लिखेंगे, G H is equal to G one plus H by R का होल स्क्वायर। तो ये दे रखा है, जी एच दे रखा है, जी बाई फोर दे रखा है, तो G by four is equal to G one plus H by R का होल स्क्वायर। अब इसको कैंसिल कीजिए तो one by four is equal to one plus H by R का होल स्क्वायर, यहाँ तक आया। इसके बाद आप जानते हैं स्क्वायर रूट ले लेंगे हम लोग, स्क्वायर रूट लेंगे तो बच्चों one by two is equal to one plus H by R लिख दीजिए। ना मल्टीप्लाई कर लीजिए, one by H is equal to two करें, so H by R is equal to two minus one कीजिए, तो ये क्या होगा, H is equal to R. तो एच जो है आर के बराबर साबित होता है, तो ऑप्शन नंबर वन जो है वह करेक्ट ऑप्शन देखने को बच्चों हमको मिला है।
तो इस प्रकार से 15 प्रॉब्लम पे क्वेश्चन नंबर 15 देखिए, तो इसमें दे रखा है कि number of 512 identical drop, एक छोटा सा, सा ड्रॉप है, स्मॉल ड्रॉप्स है। तो ये जो स्मॉल ड्रॉप्स है इनसे मिलके क्या बनता है, एक बिगर ड्रॉप बनता है, एक बड़ा सा ड्रॉप बनता है, एक बिगर ड्रॉप बनता है। तो बच्चों इस फिनोमेना में क्या होता है, कंजर्वेशन ऑफ मास होता है, ठीक है, कंजर्वेशन ऑफ चार्ज कर लीजिए। तो इस पे चार्ज कितना होगा, इसका चार्ज क्यू मान लीजिए, तो इस पे चार्ज क्या लिखेगा, five to one into Q कर लीजिए। अब कंजर्वेशन ऑफ वॉल्यूम लगा के इसका रेडियस निकाल लीजिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ देखिए, पहले पहले हम क्या लिखा, total charge on the bigger sphere क्या होगा, Q is equal to five one two Q, conservation of volume लगाइए तो आर क्या आता है, एट आर के बराबर आता है। नाउ स्मॉल का, किसी स्मॉल ड्रॉप का पोटेंशियल क्या लिखेंगे, V is equal to K Q by R लिखिए, टू वोल्ट लिखिए। पोटेंशियल ऑफ लार्ज ड्रॉप क्या लिखना है, के कैपिटल क्यू लिखना है बाई आर लिखना है, लार्ज का है ना कैपिटल क्यू बाई आर. तो बच्चों ये क्या होगा, capital Q five one two Q लिखेंगे और स्मॉल कैपिटल आर के जगह स्मॉल are में लिखेंगे एट आर लिखेंगे। इसको कीजिए sixty four K Q by R आएगा, के क्यू बाई are to है तो वन हंड्रेड ट्वेंटी एट क्या आता है बच्चा, वन हंड्रेड ट्वेंटी एट वोल्ट इसका आंसर हमको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन नंबर है ना, ऑप्शन नंबर थ्री हमको देखने को मिल रहा है। Now question number sixteen, A certain charge Q is divided into two parts Q and Q minus 1, which are then separated by certain distance. What is the value of a small q for maximum repulsive force? देखिए ये Q चार्ज है, इसको दो पार्ट में तोड़ दिया गया है, ये Q है, दूसरा क्या है, Q minus Q है। अब पूछा है कि दोनों को एक सर्टेन सेपरेशन पे रखा है तो मैक्सिमम फोर्स, रिपल्सिव फोर्स के लिए छोटा Q का वैल्यू क्या होगा। तो बस आप कुछ आप आराम से ऐसे कीजिए, आप फोर्स लिख दीजिए K Q Q minus Q by R square. Now maximum force के लिए आप क्या करना है, D F by D Q is equal to zero कीजिए, तो बच्चों ये ऑटोमेटिक है, क्यू बाई टू सॉल्विंग के बाद ट्वाइस क्यू आपको देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन बेस्ट नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर टू जो है ये इसका बेस्ट ऑप्शन नजर आ रहा है, ऑप्शन नंबर टू पे ध्यान दीजिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए, Five equal resistor each equal to R are connected shown in the figure. देखिए देखिए बच्चों इस तरह का सवाल में क्या करना है, काउंट कर लीजिए कितना है, one two three four five है। तो जब भी एग्जाम में फाइव आएगा सिक्स आएगा, थोड़ा सा आप ये कीजिएगा कि लगभग ये व्हीट स्टोन ब्रिज में जा सकता है। आप सर्किट को रिड्रॉ कर लीजिए, तो सर्किट को अगर हम फिर से बनाएंगे तो बच्चों ऐसा मिलेगा, वन ये टू ये थ्री बच्चों ये फोर, ऐसा हमको देखने को मिलेगा। ये ए नाम लिखिए, आर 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 और ये ऐसे बना दीजिए, ठीक है। अब ये हो गया बैलेंस व्हीटस्टोन ब्रिज, इसका कोई काम नहीं है। तो यहाँ से बच्चों क्या हो जाएगा, यहाँ से तो ट्वाइस आर आ जाएगा और यहाँ से क्या आएगा, यहाँ से भी ट्वाइस आर आएगा। और दोनों किसमें चला गया, पैरेलल में चला गया। तो पैरेलल का फॉर्मूला क्या होता है इक्विवेलेंट का बच्चा, twice R into twice R, इसको सॉल्व कर लीजिए तो वन आ जाएगा बच्चा, है ना। तो क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा। आंसर क्या होगा इसका, आर। तो आर पे जाइए, ऑप्शन नंबर फोर जो है वह करेक्ट ऑप्शन है। ऑप्शन नंबर फोर पे जाना है और आपको टिक कर देना है। Now question number 18. A resistor develop 500 joule of thermal energy in 20 seconds when a current of 1.5 ampere is passed through it. If the current is increased from 1 to 1.5 to 3 ampere, what will be the energy? देखिए अब जब कि किसी रेसिस्टर से आपने सीखा होगा करंट जाता है, रेसिस्टेंस आ रहा है टाइम, तो हीट क्या होता है, आई स्क्वायर आर टी। तो आपको दो अलग-अलग करंट पे इक्वेशन लिख देना है और दोनों को डिवाइड कर देना है, जिससे रिजल्ट हमको देखने को मिलेगा। तो पहले वाले में 500 करंट दे रखा है, आर टी लिखिए। दूसरे वाले में हमको निकालना है, ऐसे लिखेंगे ई करंट 3 आर टी। नाउ दोनों को डिवाइड करेंगे कितना आता है, 2000। क्या मिलता है यहाँ पे हमको 2000 जूल एनर्जी हमको देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर 4 को हम ठीक करेगा। नाउ क्वेश्चन नंबर 19। तो 19 में एक सर्किट दे रखा है बच्चों, पूछा है कि 5 किलो ओम से कितना करंट जाएगा। तो आप इस सर्किट को सिंपल कर लीजिए। तो ये क्या यहाँ से आ जाएगा, इनका इक्विवेलेंट कितना आ जाएगा, 3 3 3 1 आ जाएगा, और ये 5 है प्लस 1 और ये 1 हो गया। तो टोटल सर्किट में बच्चों आ गया 5 प्लस 1 प्लस 1 कितना, 7 आ गया, किलो ओम आ गया, ठीक है। सो करंट कैसे लिखना है, करंट लिखना है वोल्टेज है 21 का और ये है 7 किलो। तो बच्चों 3 मिली एम्पियर पे जाना है, 3 मिली एम्पियर आपको दिख रहा होगा। ऑप्शन नंबर 1 जो है करेक्ट ऑप्शन है, 3 मिली एम्पियर को टिक करना है। चलो क्वेश्चन नंबर 20, integration B dot D S equal to zero. तो बच्चों इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है मैग्नेटिक फ्लक्स। तो ये हो गया Gauss law in magnetism. Gauss law ऐसा मैग्नेटिज्म होता है, इसके हिसाब से मोनोपोल नहीं होता। तो सबसे पहले ये टिक करेंगे, magnetic monopole do not exist. Yes, जब भी होगा, जब भी होगा तो पोल्स हमेशा पेयर में लगता है, पोल्स हमेशा पेयर में एक्ट होता है। इसका मतलब जहाँ नॉर्थ है वहाँ साउथ है, जहाँ साउथ है वहाँ नॉर्थ है, कभी भी एक नॉर्थ नहीं मिलेगा, कभी भी एक साउथ आपको नहीं मिलेगा। तो ये करेक्ट है। और चेक करते हैं दूसरा, ये तो भाई नहीं होगा। हाँ, the net magnetic flux through the Gaussian surface for magnetic field is equal to zero. इसका तो बेस्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर 4 पे जाना है। ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट ऑप्शन है। कौन सा option number 4 is our correct option.
अब क्वेश्चन नंबर 21 में देखिए, A semicircular wire of radius R carrying current is placed in uniform magnetic field, then force. तो अगर किसी भी करंट कैरिंग कंडक्टर को हाँ मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो फोर्स बच्चों लगता है I L B sine theta. और बच्चों ये है लेंथ वेक्टर, तो मेरा क-, ये जो कंडक्टर है वो कर्व है, तो हम लेंथ वेक्टर यहाँ से ड्रॉ करा तो लेंथ वेक्टर आया ट्वाइस आर आ गया। लेकिन ये जो लेंथ वेक्टर है ये मैग्नेटिक फील्ड के डायरेक्शन में है, इसका मतलब बच्चों थीटा के जगह हमको जीरो लिखना है, इसका मतलब उसमें फोर्स एकदम नहीं लगेगा, जीरो फोर्स देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर 3 को टिक करना है और डॉक्टर बन जाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 22 पे देखिए बच्चों, A conducting rod of length 30 centimeter having resistance is moving on two parallel horizontal rail, तो current in the resistance, इसमें करंट पूछे। देखो ये जो रॉड है ये मूव कर रहा है मैग्नेटिक फील्ड में, तो अगर कोई भी रॉड मैग्नेटिक फील्ड में मूव करता है तो उसके अंदर जो आता है बी वी एल आता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या फॉर्मूला होगा, ये होगा इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाएगा, वोल्टेज और नीचे में टोटल रेसिस्टेंस लिख दीजिएगा, ठीक है। तो टोटल रेसिस्टेंस क्या होगा, एक होगा 2.5 हो गया और इस रॉड का होगा 0.5 है, तो कुल मिलाकर कितना 3 हो जाएगा। बाकी डिवाइड कर लीजिएगा। तो क्या करना है बच्चों, ये हो गया B V L, B V L आपने निकाला 20 0 पॉइंट, ठीक है, और ये यहाँ पर बी वी एल लेंथ दे रखा है, कन्वर्ट कीजिए 1.2, नाउ टोटल 3 हो गया, 1.2 0.4, कितना होगा 0.4 एम्पियर। तो ठीक कर लीजिए, option number 4 is a correct one, 0.4 ampere आपको देखने को मिल रहा है। Question number 23, what will be the direction of current in the coil A as the switch is closed. देखिए जैसे इसको क्लोज करेंगे तो करंट ऐसे जाएगा, इसमें करंट ऐसे जाएगा, जैसे ही करंट इसमें से जाएगा इससे फ्लक्स चेंज होगा। अब जो फ्लक्स चेंज होगा वो क्या होगा, उसका डायरेक्शन देखिए तो ये एंटी क्लॉकवाइज है तो बाहर की तरफ, तो इसका मतलब ये जो छोटा वाला सर्किट है इस फ्लक्स को बाहर की तरफ फ्लक्स जो बढ़ रहा है उसको कमाने की कोशिश करेगा, घटाने की कोशिश करेगा। इसका मतलब किधर होगा, इसके वजह से मैग्नेटिक फील्ड अंदर होगा, इसका मतलब इसमें करंट क्या होगा, इसका उल्टा हो जाएगा। तो करंट क्या लिखेंगे हम, क्लॉकवाइज करंट जाएगा ताकि इसका फ्लक्स को ये अपोज करेगा। तो कौन सा आंसर होगा बच्चों, क्लॉकवाइज पे जाना है, तो क्लॉकवाइज पे जाना, टिक करना है। चलिए question number 24, the reading of AC volt meter in the network shown in the figure. देखिए वोल्ट मीटर का इसका रीडिंग क्या होगा, ये कैपेसिटर के अक्रॉस रखा है। तो सबसे पहले बच्चों दे रखा है एक्सी एक्सएल बराबर है, तो जब भी एक्सी एक्सएल बराबर होता है आप तुरंत बोलेंगे रिजोनेंस हुआ है। तो रिजोनेंस पे सारा वोल्टेज, रिजोनेंस पे जितना भी सोर्स का वोल्टेज है वो कहाँ ड्रॉप होता है, only across resistance, pure resistive circuit होता है। तो सबसे पहले आप आई आर एम एस निकाल दीजिए। इसके निकालने के लिए हमको चाहिए वी आर एम एस, तो V R M S two twenty by root two है ना, तो कैंसिल हो जाएगा, टू ट्वेंटी आएगा। और टोटल रेसिस्टेंस देखिए दो क्या है, दोनों सीरीज में है, तो चूंकि दोनों सीरीज में है तो 11 प्लस 11 लिख दीजिए, तो 2 2 0 ये हो गया 22 हो गया, कैंसिल कीजिए, ये आ गया 10 आ गया। अब कितना होगा कैपेसिटर के अक्रॉस आरएमएस जो वोल्टेज शो करेगा बच्चों होगा वह एक्सी इंटू करंट, ये वाला करंट। तो कितना दिया हुआ है 20 इंटू 10 कीजिए तो कितना आएगा ये 200 वोल्ट आपको देखने को मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर थर्ड पे टिक करना है। इस तरह का सवाल इंपॉर्टेंट है। क्या इंपॉर्टेंट है कि जब भी क्वेश्चन पेपर में एक्सएल एक्सी बराबर हो, रिजोनेंस है, दिमाग में रखिएगा, जितना भी वोल्टेज है ये पीक वैल्यू है, इसको रूट टू से डिवाइड करेंगे, आरएमएस मिलेगा, सारा का सारा कहाँ जाता है रेसिस्टेंस के अक्रॉस जाता है। इसको आपको देखना है, याद रखना है। Next question number 25, in step down transformer the voltage in primary is, primary का वोल्टेज दे रखा है, करंट दे रखा है बच्चों, सेकेंडरी का वोल्टेज है, सेकेंडरी में करंट निकालना है। तो जब भी किसी ट्रांसफार्मर में सेकेंडरी का करंट निकालना हो तो बच्चों क्या यूज करेंगे, फॉर्मूला जानते हैं, सेकेंडरी का वोल्टेज बाई प्राइमरी का voltage is equal to primary का करंट इंटू सेकेंडरी का करंट। तो बस इस फॉर्मूले को यूज कर लेंगे, वैल्यू पुट कीजिए। तो चलिए यहाँ देखिए वैल्यू पुट किया हुआ है, वैल्यू पुट है यहाँ पे आई एस कितना निकल के बाहर आता है 5 एम्पियर। तो आपको मैथमेटिक्स करना है, 5 एम्पियर पे जाना है और उसको टिक करना है 5 ampere. Now question number 26, A plane electromagnetic waves of frequency 28 megahertz travels in free space in positive x direction. जो वेव है वो पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है और इलेक्ट्रिक फील्ड बच्चों दे रखा है 9.3 वोल्ट, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन है पॉजिटिव वाई, ये वाई में है। तो बताइए मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा। तो बच्चों इस तरह का सवाल में मैग्नेटिक फील्ड और क्या होता है, B into C is equal to electric field होता है। तो आप इस फॉर्मूले को यूज करेंगे तो magnetic field is equal to E by C कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मैथमेटिक्स किया जाए। देखो so magnetic field is equal to E by C, तो कितना आता है कैलकुलेशन के बाद three point one into ten power minus eight tesla, ठीक है, ये आ गया। अब आपको डायरेक्शन चाहिए तो डायरेक्शन कौन बताता है, है ना, प्रोपेगेशन का डायरेक्शन क्या बताता है, E cross B, E cross B ये डायरेक्शन बताता है। जो डायरेक्शन क्या है, आई कैप है, तो ये क्या है, जे है क्रॉस। अब देखो इसमें आप पुट करो क्या होना चाहिए, क्या जे क्रॉस के क्या होगा ताकि आई हो, क्या होगा, के होगा। तो बेस्ट आंसर क्या होगा, three point one into ten power minus eight K cap है ना, पॉजिटिव, ठीक है ना, के कैप होगा। तो चलो कौन सा के कैप मतलब पॉजिटिव जेड डायरेक्शन होगा। तो ये वाला ऑप्शन नंबर 1 दिख रहा है, वह बच्चों करेक्ट ऑप्शन है, इसमें जाएंगे और हम टिक कर लेंगे।
नाउ क्वेश्चन नंबर 27 देखिए। तो क्वेश्चन नंबर 27 बच्चों दे रखा है the phase difference between the instantaneous velocity and acceleration of particle performing simple harmonic. तो जब भी कोई पार्टिकल सिंपल हार्मोनिक मोशन करता है तो क्या बच्चों याद रखना है, एक एक्स, वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट और एक्सेलरेशन, तो इनके बीच <coughs> सॉरी इनके बीच फेज डिफरेंस होता है पाई बाई टू और इनके बीच फेज डिफरेंस होता है पाई बाई टू एक्सेलरेशन, तो इसके बीच क्या होगा, पाई होगा। तो आंसर क्या लिखना है, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन के बीच में फेज डिफरेंस कितना होता है, पाई बाई टू होगा। तो क्या होगा, zero point five pi, zero point five pi, pi by two is equal to zero point five pi. Option आ गया बच्चों, ऑप्शन नंबर 4 जो है वह करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए यहाँ पे एक इक्वेशन अवेलेबल है, रिएक्शन, न्यूक्लियर रिएक्शन दे रखा है यहाँ पर कि x plus x is equal to Y. अब इस फिनोमेना में, इस रिएक्शन में क्या एनर्जी रिलीज होता है, तो सिंपल सा ट्रिक यूज करना है आपको कि जब भी एनर्जी बाहर निकलेगा तो फॉर्मूला है binding energy of product minus binding energy of reactant. बस ये तरीका फॉलो कीजिएगा। अब बाइंडिंग एनर्जी ऑफ प्रोडक्ट क्या निकालेंगे, बाइंडिंग एनर्जी पर न्यूक्लियंस दे रखा है, जितना न्यूक्लियंस से मल्टीप्लाई कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे 1.1 दे रखा है और 7.6 दे रखा है, तो 7.6 इंटू फोर करेंगे और 1.1 इंटू हम 2 करेंगे, इंटू 2 टाइम्स कर लेंगे। तो अकॉर्डिंग टू द फॉर्मूला बच्चों जाएंगे तो 7.6 इंटू फोर माइनस 1.1 इंटू दो, ये है दो न्यूक्लियंस है, लेकिन कितना नंबर ऑफ एटम है, दो है, तो 2 से मल्टीप्लाई कर दो, तो कितना आता है, माइनस करने के बाद 26 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट। क्या आता है बच्चों, 26 मेगा इलेक्ट्रॉन वोल्ट पे हम टिक कर लेंगे। ऑप्शन नंबर 2 जो है वह करेक्ट ऑप्शन हमको नजर आया है। नाउ क्वेश्चन नंबर 29 बच्चों, an alpha particle and a carbon, uh, 12 atom has same kinetic energy, the ratio of the de Broglie wavelength. तो बच्चों ये क्या होता है, लैम्डा एच बाई पी। अब बच्चों इसको लिख दीजिए two M into same kinetic energy में, तो क्या लिखेंगे, इनवर्सली टू लैम्डा लिख दीजिए, ठीक है, ऐसा लिखिए बच्चों। अब लिखना है द रेशियो ऑफ देयर, तो अल्फा का अल्फा ऐसे लिखिए और ये कार्बन लिख दीजिए। तो बच्चों क्या लिखेंगे, यहाँ पे लिखना पड़ेगा कार्बन का और अल्फा का। आप जानते हैं मास में लिखना है तो ट्वेल्व बाई फोर ही लिखेंगे हम लोग अल्फा, और बच्चों ये आएगा root three is to one, ठीक करेंगे root three is to one हमको दिख रहा है, ये ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट दिख रहा है। ऑप्शन नंबर 2 पर जाइए बच्चों, आपको दिख रहा होगा ऑप्शन नंबर 2। Now question number 30, The de Broglie wavelength for an electron and a photons are lambda E and lambda P respectively. For the same kinetic energy of electron and photon, which of the following relation? चले एनर्जी सेम, तो काइनेटिक एनर्जी हम मान लेते हैं ई क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। तो देखिए बच्चों क्या करना है, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का लिखना है, तो इलेक्ट्रॉन को क्या लिखेंगे, एच बाई मोमेंटम। अब इसको और अच्छे से लिख दीजिए, मोमेंटम क्या लिखना है, टू एम इंटू एनर्जी। अब बच्चों क्या करेंगे आप यहाँ पर, फोटोन का क्या होता है, तो फोटोन का एनर्जी होता है H C by lambda P, ये होता है फोटोन का। अब क्या करना है, ये फॉर्मूला यहाँ पे शिफ्ट करना है, तो क्या करो सबसे पहले लैम्डा ई का होल स्क्वायर करो भाई यहाँ पे, तो एच स्क्वायर होगा, ये होगा two M into kinetic energy. बच्चों खाली वैल्यू पुट कर लो, एच स्क्वायर नीचे में लिखिए ट्वाइस एम, और यहाँ पे जो दिख रहा है ई के जगह ना, ई के जगह वैल्यू पुट कीजिए एच सी बाई ऊपर चला जाएगा लैम्डा पी। तो क्या बस रिलेशन एस्टेब्लिश करना है, तो ये प्रोपोर्शनल लैम्डा पी। आपको ऐसा ऑप्शन नजर आ रहा होगा, yes lambda E square is proportional to lambda P. तो ऑप्शन नंबर चेक करें, ऑप्शन नंबर वन जो है ये ऑप्शन करेक्ट है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, option number one is our answer. आगे बढ़ा जाए ना बच्चों, to find out degree of freedom the expression is now degree of freedom निकालने के लिए क्या होता है, तो बच्चों आप सिंपल, आप सभी को याद होगा एफ आर बाई टू होता है, ठीक है। तो डिग्री ऑफ फ्रीडम क्या होगा, two C V by R कर लीजिए। नाउ सी वी ये कितना होता है, C P minus C V कीजिए। तो बच्चों के लिखिए two C P by C V minus one, तो क्या होगा टू गामा माइनस वन, ये कर लीजिए। तो इस प्रकार से कौन सा बेस्ट है, ऑप्शन नंबर वन जो है ये बेस्ट ऑप्शन है कि अगर हमको डिग्री ऑफ फ्रीडम मालूम है तो गामा निकाल सकते हैं, और गामा मालूम है तो हम डिग्री ऑफ फ्रीडम निकाल सकते हैं। Now question number thirty two, question number thirty two में क्या बोला गया, देखो ये बना है नैंड गेट से, तो ये नॉट हो गया, तो इसके आउटपुट क्या लिखेंगे, ए बार, इसका आउटपुट लिखेंगे हम बी बार। अब ये तो क्या है, नैंड है, तो इसके आउटपुट क्या होगा, इसका आउटपुट लिख रहे हैं, तो बच्चों क्या लिखेंगे, ए डॉट बी है ना, और ये बार हो जाएगा। डी मॉर्गन थ्योरम लगाएंगे, ए प्लस बी आ जाएगा, तो ये आ गया ए प्लस बी। अब फिर इसको पास यहाँ से कराना है नॉट से ए प्लस बी, तो जब इससे पास होगा तो क्या होगा, ए प्लस बी का बार हो जाएगा। इसका मतलब ये हो गया नॉर गेट। क्या होगा बच्चा, नॉर गेट आपको देखने को मिला है, नॉर गेट पे टिक करेंगे और इसको बना देंगे हम, ये नॉर गेट हमको आ रहा है समझ में। Now question number thirty three.
The angle of deviation through a prism is minimum when, या डेविएशन देखिए तो क्या आप पढ़ो बार बार, इंसिडेंट रे और इमरजेंट रे आर सिमेट्रिकल, यस होता है, सिमेट्रिकल होता है। The refracted ray inside the prism becomes, yes correct है, ये पैरेलल टू द बेस हो जाता है मिनिमम एंगल ऑफ डेविएशन में। Now angle of incidence is equal to, yes ये भी करेक्ट है। Now when angle of emergence, ना ये गलत है। तो बच्चों ए बी सी तीनों सही है आपस में, तो स्टेटमेंट ए बी सी पे आपको टिक लगाना है। ये थ्योरेटिकल सवाल था, option number 1 is our answer, इस पे आप टिक कर लो। चलो क्वेश्चन नंबर 34, in Young's double slit experiment if the source of light changes from orange to blue then fringe width क्या होगा, डिस्टेंस क्या होगा। देखो बच्चों हम जानते हैं fringe width D lambda by D होता है ना बच्चों, तो क्या यहाँ पे वेवलेंथ में शिफ्ट हुआ है, है ना। वेवलेंथ क्या हुआ गया, ऑरेंज से ब्लू हो गया, ऑरेंज से ब्लू हो गया, इसका मतलब लैम्डा डिक्रीज हुआ है। तो जब लैम्डा डिक्रीज होगा तो बीटा भी डिक्रीज होगा, लैम्डा कम होने से बीटा डिक्रीज होना चाहिए था। पढ़ो, पढ़ते हैं, the centre bright fringe will become dark, नहीं गलत। The distance between consecutive fringe will be decrease, yes consecutive fringe मतलब बीटा क्या होता है, बीटा कम ही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट है। डिस्टेंस बिटवीन ये गलत है बच्चा, ये था गलत है। तो option number 2 is our answer बच्चों। Now question number 35, I hope आपको समझ में आ रहा होगा। 35 में देखिए तो इसमें क्या दे रखा है बच्चों, इसमें दे रखा है in an experiment 4 quantities A B C D are given 1 2 3 4 respectively. अब ये पूछा बच्चों, ये A cube B square C one, अब इसका फॉर्मूला, तो बच्चों एरर फार्मूला आप जानते ही हैं, पावर इसको बाहर निकाल के एरर फार्मूला लगाओ और पुट करो। तो जब फार्मूला होगा P is equal to A cube B square, तो क्या होगा, 3 delta A by A plus two B by B plus delta C, है ना। वैल्यू पुट कीजिए, जो वैल्यू दिया था वैल्यू पुट करने के बाद क्या आएगा बच्चों, 14% हमको देखने को मिलता है। तो जो ऑप्शन में 14% फोर्थ वाला है तो फोर्थ वाले पे हम जाएँगे और टिक कर लेंगे, ठीक है। चलो क्वेश्चन नंबर 36, अब दे रखा है an incompressible liquid flow through horizontal tube shown in the figure then the velocity of v of the fluid. Fluid का वेलोसिटी निकालना है। तो देखिए जब इस तरह का सवाल होगा, पाइप यहाँ से आया, पाइप का डिवीजन हो रहा है, तो बच्चों क्या करेंगे, कंजर्वेशन ऑफ मास लगा देते हैं, वॉल्यूम। तो इसके हिसाब से यहाँ पे क्या होगा, A one V one, A two V two, A three V three, क्योंकि यहाँ से यहाँ फ्लो हो रहा है, है ना। बस फॉर्मूला लिख देंगे हम लोग, A into three, A into three is equal to A into one point five plus one point five A into B कर लीजिए।
तो इसको सॉल्व करो, तो जब सॉल्व करेंगे तो भी आएगा वन मीटर पर सेकेंड। क्या आएगा बच्चा, one metre per second. Option number third, जो ऑप्शन थर्ड है वह इसका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। From the equation of continuity आपको लगाना है और बना देना है। नाउ क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिए, तो बच्चों क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में क्या करना है, क्या दे रखा है, a thermodynamic system is taken through the cyclic process A B C D, है ना, ये प्रोसेस है ए बी सी डी, ठीक है, ऐसे जा रहा है। अब इस प्रोसेस में कितना हीट रिजेक्शन हुआ है बच्चों, तो हम जानते हैं कि साइक्लिक प्रोसेस में, साइक्लिक प्रोसेस में बच्चों क्या होता है, net heat is equal to net work done, क्या होता है, ये बराबर होता है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, हम इसका एरिया निकाल लेंगे। हम जानते हैं साइक्लिक प्रोसेस में area under the curve is equal to work done. तो बच्चों यहाँ से निकालेंगे एरिया, देखिए क्या होगा, रेक्टेंगल दिख रहा है, तो क्या लिखेंगे, three V minus V into two P minus P कीजिए। तो बच्चों यहाँ से टू पी, ठीक है, ऐसा आएगा। अब इसके बाद हमको ये भी देखना होगा कि डायरेक्शन क्या है। तो देखिए यहाँ पर जो साइकिल का डायरेक्शन है बच्चों, ये डायरेक्शन दिख रहा है ना, ये क्या है, ये एंटी क्लॉकवाइज है, इसका मतलब माइनस में लिखना होगा। तो जब ये माइनस में आएगा इसका मतलब हीट बाहर फ्लो हुआ है, रिजेक्ट हुआ है। तो कौन सा ऑप्शन दिख रहा है बच्चों, option number two is, option number one is correct which is two P V. Option number one सही है जो कि टू पी वी है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी एट बच्चों, इसमें यहाँ पे एक डायग्राम अवेलेबल है, माइक्रोमीटर इसको बोला जाता है, ठीक है। इसका रीडिंग क्या होगा, हंड्रेड डिवीजन दे रखा है इसमें। तो देखो बच्चों इसका रीडिंग क्या लिखना है, तो रीडिंग इज इक्वल टू, ऐसा बोला जाता है, reading is equal to main scale reading लिखना है प्लस सर्कुलर स्केल रीडिंग लिखना है इंटू लिस्ट काउंट करना है। तो सबसे पहले लिस्ट काउंट निकालो, लिस्ट काउंट होता है one M S D divided by number of division, तो वन मिलीमीटर बाई हंड्रेड कर लो तो कितना आएगा, जीरो पॉइंट जीरो वन मिलीमीटर देखने को मिलने वाला है। Now what is main scale reading, कहाँ तक, यहाँ पे सर्कुलर स्केल इसके बाद है ना, टू के बाद है, तो एम एस आर मेन स्केल क्या हो गया, टू हो गया। सी एस आर कितना हो गया, सी एस आर देखिए क्या दिख रहा है कि सर्कुलर स्केल में ये वाला डिवीजन कौन सा हो रहा है, थर्टी के बगल वाला, थर्टी के बाद क्या होता है, थर्टी वन, थर्टी वन है बच्चा। तो रीडिंग इज इक्वल टू जो रीडिंग बच्चों मिलेगा हम लोगों को वो आप लिखेंगे two plus thirty one into zero point zero one which is two point three one millimetre बच्चों इसको आपको लिखना है, आप इस पर जाइए, इसको टिक लगा दीजिए, ये ऑप्शन नंबर वन जो है ये करेक्ट ऑप्शन है। आई होप आपको आ रहा होगा समझ में, आपका आंसर भी करेक्ट होगा इस प्रकार से देखिए। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन बच्चों, A chain of mass m and length L is held on a frictionless table in such a way that two L by five part is hanging below the edge of the table. Find the work done to pull the hanging part. तो बच्चों इस प्रकार से दे रखा है कि ये टेबल है और यहाँ पे एक चेन हैंगिंग कर रहा है, चेन हैंग कर रहा है।
तो बच्चों ये जो हिस्सा है ना, ये है टू एल बाई फाइव का हिस्सा है। तो अब ये जो हैंगिंग पार्ट है इसको अगर वापस हमको टेबल पे लेना है तो वर्क डन कितना इन्वॉल्व होगा ये हमको निकालना है। तो बच्चों इस तरह का सवाल में जब भी किसी हैंगिंग पार्ट को हमको वापस खींचना होता है तो बच्चों हम क्या फॉर्मूला लिखेंगे, हम लोग बच्चों जानते हैं वर्क डन होगा change in potential energy. So work done is equal to final potential energy minus initial. लेकिन क्या होगा कि जब पूरा का पूरा चेन टेबल पे आ जाएगा तो उस केस में फाइनल एनर्जी जीरो होता है। क्या होता है, रेफरेंस, ये क्या है, रेफरेंस है, रेफरेंस है, ठीक है। तो ये बच्चों जीरो होगा, जीरो माइनस इनिशियल। तो बच्चों खाली हमको माइनस पी वन निकाल देना है। तो चलिए अब इसका क्या है, हैंगिंग पार्ट का यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, तो चलो सॉल्व करते हैं। P one is equal to, देखिए इसका मास कितना होगा, जितना लेंथ होगा तो ट्वाइस एम बाई फाइव कीजिए, जी लिखिए। नाउ देखिए इसका सेंटर ऑफ मास यहाँ पे होगा, चूंकि रेफरेंस पॉइंट से नीचे है तो निगेटिव करके लिखना पड़ेगा, तो क्या हो जाएगा two L by five into half करके लिख देना है आपको, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा एल बाई फाइव, क्या आएगा बच्चा एल बाई फाइव, निगेटिव के साथ लिखना है। तो बच्चों इनिशियल पोटेंशियल एनर्जी आ जाएगा minus two M G L by twenty five, ठीक है। अब फॉर्मूला पुट करेंगे माइनस के साथ, तो माइनस और ये माइनस अलग सा एक माइनस है, M G L by twenty five कर लीजिए। तो work done is equal to two M G L by twenty five, value हम पुट कर लेंगे two M G L by. तो कौन सा ऑप्शन नंबर वन जो है ये करेक्ट आंसर है, two M G L by twenty five पे जाना है और टिक कर देना है। तो यस, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखिए बच्चों, आपने बनाया होगा, आप सभी का करेक्ट होगा। देखिए particle of mass capital M is situated at the centre of spherical shell of same या सेम सेम क्या सेम मास, ठीक है। Here is the gravitational potential at the point situated at a by two distance from the center. तो बच्चों एक स्फेरिकल शेल है, ठीक है, इसका मास भी एम है और इसके सेंटर पे एक पॉइंट मास को रख देना है और यहाँ पे पोटेंशियल कितना पाया जाएगा ए बाई टू पर, ये हमसे पूछ दिया गया है। तो बच्चों होता क्या है कि अगर सिस्टम में एक से ज़्यादा, एक से ज़्यादा मास इन्वॉल्व है तो पोटेंशियल सभी के वजह से लिखना है, उसको ऐड कर देना है। तो क्या लिखेंगे भाई, इस पॉइंट मास की वजह से लिखेंगे जी, और यहाँ पे सेम मास है, है ना, ये मास क्या है बच्चों, सेम मास है, तो मास एम है ना। तो क्या लिखें जी एम, हाँ इसके पॉइंट मास है तो फॉर्मूला पॉइंट मास का लिखेंगे। अब स्फेरिकल सेल का क्या होता है, जो सरफेस पे होता है वही उस जगह पे होगा, इनसाइड होगा। तो बच्चों क्या लिखेंगे, माइनस जी बाई ए कर लो, तो minus two G M by A कर लीजिए और ये minus G M by A कर लीजिए। तो इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो आएगा minus three G M by A, क्या आएगा minus three G M by A. तो minus three G M by A दिख रहा है, ऑप्शन नंबर टू बच्चों दिख रहा है, यस ऑप्शन नंबर टू पे जाना है, उसको टिक करना है, डॉक्टर बन जाना है। तो चलिए ये हो गया बच्चों। नेक्स्ट यस क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन देखिए।
तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 41 में क्या दे रखा है, ship A is moving at a speed of 3 metre per second towards east. तो बच्चों एक डायरेक्शन लिख लेते हैं यहाँ पे कि ये डायरेक्शन हो गया आपका ईस्ट, नॉर्थ, ये डायरेक्शन है। तो बच्चों एक शिप इधर जा रहा है, लिख लो, यस शिप एक इधर जा रहा है और दूसरा शिप ऐसे जा रहा है, शिप ए और शिप बी। ये है 3 मीटर पर सेकेंड और बच्चा ये है 4 मीटर पर सेकेंड। अगर इसको हम रेफरेंस मानते हैं, दिया गया है बच्चों कि जो ए है वह रेफरेंस है, ए क्या है, रेफरेंस हो गया, फ्रेम ऑफ रेफरेंस ए बन चुका है बच्चों, तो बी का उसके रिस्पेक्ट में वेलोसिटी क्या होगा, ऐसे निकालिए। देखिए तो relative concept is equal to V B is equal to ऐसे लिखेंगे बच्चों, बी माइनस ए कर लीजिए। अब साइन तो आप जानते हैं, 4 क्या होगा, 4 J cap minus three I cap कर लीजिएगा, है ना। तो इसका मैग्नीट्यूड निकालने की कोशिश करेंगे तो कितना आएगा बच्चा, 5 मीटर पर सेकेंड। क्या आएगा, 5 मीटर पर सेकेंड आएगा। नाउ डायरेक्शन देखो, अब ऐसे खींच दो, यहाँ से डायरेक्शन के लिए क्या खींचेंगे, ये हो गया हम लोगों का क्या, ये हो गया 4, ये हो गया 3, ये डायरेक्शन ऐसे खींचिए, ये जा रहा है ना 5 मीटर। नाउ ये एंगल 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 थीटा पे जाइए, तो बच्चों क्या लिखेंगे, tan theta is equal to four by three. इसका मतलब थीटा कितना होता है, 53 डिग्री होता है, 53 डिग्री। लेकिन कौन से डायरेक्शन से है बच्चों, तो ये वाला डायरेक्शन क्या है, ये है वेस्ट है, वेस्ट है, और ये बच्चों क्या है, ये है नॉर्थ है। तो लिखने का तरीका क्या होना चाहिए था, नॉर्थ टू वेस्ट है ना बच्चों, नॉर्थ टू वेस्ट होगा, यहाँ पे नॉर्थ ऑफ वेस्ट होगा, नॉर्थ ऑफ वेस्ट होगा, नॉर्थ ऑफ वेस्ट की बारी, ठीक है, नॉर्थ ऑफ वेस्ट होगा। तो 1 पे जाएँगे, 1 करेक्ट आंसर है, 5 मीटर पर सेकेंड होगा, 53 degree north of west, north of west पे जाना है, उसको टिक लगाना है, नॉर्थ ऑफ वेस्ट। चलो क्वेश्चन नंबर 42। तो बच्चों यहाँ दे रखा है point charge of 12 microcoulomb is at a distance of 6 centimetre vertically above the centre of a square side. मतलब एक पॉइंट चार्ज, ये स्क्वायर का एक साइड है, स्क्वायर है, इससे 6 सेंटीमीटर ये ऊपर है, ऊपर है बच्चों। पूछा है इस चार्ज की वजह से इस सरफेस से कितना फ्लक्स पास करेगा। तो देखो क्या करना है, क्योंकि ये 6 सेंटीमीटर है ना, तो आप इसको क्या करेंगे, इस चार्ज को क्लोज करेंगे with help of symmetrical 5 faces. क्या करेंगे, हम इमेजिन कर लेंगे इस तरह का और 5 फेस लगा देंगे, लगाने से मेरा क्या मिलेगा, ऐसा हमको मिलेगा, ये सेंटर पे आ जाएगा। कहाँ आएगा, इधर से भी 6 है, इधर से भी 6 है, सेंटर पे। तो टोटल फ्लक्स बच्चों क्या होता है, क्यू बाई एप्सिलॉन नॉट होता है। अब किसी एक सरफेस से फ्लक्स निकालना है, तो एक से फ्लक्स निकालने का तरीका क्या है, आप यूज करेंगे Q by six epsilon naught, ये फॉर्मूला। अब जो वैल्यू है उसको हम पुट कर लेंगे, जो चार्ज का वैल्यू दे रखा है जितना यहाँ पर, सो twelve into ten पर माइनस सिक्स एप्सिलॉन नॉट का वैल्यू पुट करेंगे तो बच्चों क्या आएगा, two two six into ten to power three आता है। इसको चेक कीजिए, two two six ten to power three, option number 2 पे जाना है, इसको टिक करना, ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट ऑप्शन है।
तो चले बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 43 देखा जाए। तो देखिए इसमें क्या दे रखा है, यहाँ पे कंडक्टर है, इसका क्रॉस सेक्शन है R one cross section R two, और यह लगातार क्रॉस सेक्शन कम हो रहा है, लगातार इसका क्रॉस सेक्शन जो एरिया है वो कम हो रहा है, है ना। ना ऑप्शन अवेलेबल है, क्या होगा देखिए, तो अगर सेम कंडक्टर है और सेम कंडक्टर और सेम कंडक्टर, सेम कंडक्टर के लिए क्या होता है, करंट हमेशा कांस्टेंट होता है। ये जो करंट है ये क्रॉस सेक्शन पर डिपेंड नहीं करता है, चाहे क्रॉस सेक्शन यूनिफॉर्म हो चाहे क्रॉस सेक्शन नॉन यूनिफॉर्म हो, for the same conductor current is always constant, ठीक है। अब करंट क्या होता है, करंट होता है N E A V D होता है, क्योंकि ये कांस्टेंट हो चुका है, तो अगर ये कांस्टेंट है तो क्या लिखेंगे, ए इंटू वी डी। तो क्या साबित हुआ, V D proportional to area. इसका मतलब बच्चों अगर एरिया आपका कम होगा तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी ज़्यादा होगा, ज़्यादा होगा, ठीक है। और अगर ड्रिफ्ट वेलोसिटी ज़्यादा होगा तो ऑब्वियस बात है इलेक्ट्रिक फील्ड भी ज़्यादा होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड भी ज़्यादा होगा। तो चलिए यहाँ से हम लोग देख लेते हैं drift velocity of electron, yes यहाँ से यहाँ लगातार एरिया डिक्रीज हो रहा है, इसका मतलब, इसका मतलब यहाँ से यहाँ जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी लगातार इंक्रीज होगा। ऑप्शन वन इलेक्ट्रिक फील्ड गलत है बच्चों, ये बेस्ट आंसर कौन सा होगा, बेस्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन पे जाना है और टिक कर देना है। नाउ क्वेश्चन नंबर बच्चों 44, A parallel plate capacitor has plate area 100 meter square and plate separation of 10 meter. The space between the plate is filled up to a thickness 5 meter with a metal of dielectric constant 10. देखो बच्चों इसका कहना है कि यहाँ पर एक कैपेसिटर इस प्रकार से है और यहाँ से यहाँ तक डाइलेक्ट्रिक फिल कर दिया गया है, तो क्या होगा, तो भाई यहाँ पे कंसेप्ट क्या यूज करेंगे हम, सी वन सी टू निकालेंगे और उसके बाद दोनों सीरीज में है तो सीरीज का कंसेप्ट हम लिख देंगे। तो चलिए देखिए, तो एरिया दे रखा है, एरिया कितना दे रखा है, हंड्रेड मीटर स्क्वायर दे रखा है। देखिए इसका सी वन है और इसका सी टू है, तो सी वन का फॉर्मूला कौन डायरेक्टिव वाला लिखेंगे, K epsilon naught A by D. अब के है टेन लिखेंगे, एप्सिलॉन नॉट एरिया हंड्रेड और ये डी फाइव है, लिखिए टू हंड्रेड एप्सिलॉन नॉट आएगा। इसी तरह से सी टू, ये एयर का रीजन है तो एयर के लिए वन लिखिए, epsilon naught hundred by five twenty. अब ये दोनों सीरीज में है तो सीरीज का फॉर्मूला बच्चों याद है ना, तो सीरीज का formula C one C two C one plus C two करते हैं। नाउ आफ्टर सॉल्विंग बच्चों हम लोग को वैल्यू रफली मिलता है यहाँ पर 161 पिको फैरेड मिलता है, है ना। Option number two, option number two पे हम जाएंगे, टिक करेंगे 161 हमको ऑप्शन ये वाला ऑप्शन टू देखने को मिला। आई होप आपको समझ में आया होगा कि सीरीज में लगा हुआ है, एक में डायलेक्ट्रिक एक में डायलेक्ट्रिक नहीं है।
चलिए क्वेश्चन नंबर 45, यहाँ पे एक कॉन्फ़िगरेशन अवेलेबल है, ये पूछा गया कि इसके सेंटर पे कितना बनेगा, मैग्नेटिक फील्ड बनेगा। तो बच्चों कितना सेगमेंट है, segment number 1, segment number 2, segment number 3। अब इस करंट कैरिंग कंडक्टर के लिए ये हो गया एक्सिस, तो इसके वजह से नहीं होगा। अब ये सर्कुलर है और ये क्या है, ये है आपका। तो बच्चों क्या निकालेंगे, बी टू निकालेंगे। तो बी टू का फॉर्मूला क्या होता है, सर्कुलर सेगमेंट की वजह से mu naught four pi R into theta होता है। अब थीटा देखिए कितना एंगल बनाता है, ये वाला 90 छोड़ के है ना, 360 माइनस 270 which is 3 pi by two, 3 pi by two, ठीक है बच्चों। अब वैल्यू लिख लेंगे mu naught I by four pi R into three pi by two करेंगे तो ये बी टू आ जाएगा हम लोगों का mu naught I by eight R, क्या आएगा, एट आर आएगा, three mu naught I by eight R आएगा, ठीक है। अब ये सेंस ऑफ डायरेक्शन देखिए, डायरेक्शन क्या है, क्लॉकवाइज है, तो क्लॉकवाइज होने से क्या होगा, क्रॉस होगा। क्या होगा बच्चा लोग, क्रॉस होगा, इसको घुमाइए क्रॉस आएगा। ना इस सेगमेंट की वजह से देखिए, इसके वजह से भी क्रॉस आता है, तो ये क्या है, सेमी, सेमी इनफाइनाइट है, सेमी इनफाइनाइट। तो सेमी इनफाइनाइट की वजह से बच्चों क्या होता है, इसके वजह से होता है mu naught I divided by बच्चों क्या फोर पाई आर होता है, ये भी क्रॉस है। अब नेट क्या डायरेक्शन सेम है, अगर सेम डायरेक्शन होता है तो ऐड करना पड़ेगा, ऐड कर लीजिए आप लोग। तो three mu naught I by eight R plus mu naught I by four pi R now, ठीक है, ये है इसका आंसर। अब इसमें चेक कीजिए तो इसमें क्या ये डॉट तो नहीं होगा, ठीक है, हाँ ये ऑप्शन दिख रहा है, option number third is the correct one. हम लोग का ऑप्शन कौन सा मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ से मैच कर रहा है, ऑप्शन नंबर थर्ड हम लोगों का आंसर है, ऑप्शन नंबर थर्ड चेक कीजिए। तो बच्चों क्वेश्चन नंबर 46, a particle start from the point zero comma eight. तो एक कोई पार्टिकल है, कोई पार्टिकल है जो यहाँ से स्टार्ट करता है, ये दे रखा है, यहाँ से स्टार्ट कर रहा है जीरो कॉमा एट से बच्चों स्टार्ट करता है, ठीक है। और देखिए वेलोसिटी दे रखा है, वेलोसिटी क्या है, थ्री आई कैप, मतलब थ्री आई कैप जा रहा है, पॉजिटिव डायरेक्शन में जा रहा है, तो ये ड्रॉ कर लेंगे हम लोग, इधर जा रहा है, ठीक है, ऐसे जा रहा है, क्या होता है थ्री मीटर पर सेकेंड जा रहा है। और बच्चों इस पार्टिकल का मास दे रखा है वन के जी दे रखा है। तो बच्चों ये पूछा गया है कि फाइव सेकेंड के बाद क्या होगा, angular momentum of the particle क्या होगा फाइव सेकेंड पर। तो एंगुलर मोमेंटम का फॉर्मूला देखिए, यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस है तो क्या होता है M V into perpendicular distance, ये फॉर्मूला नोट कर लीजिए। तो ये 90 वाला दिख रहा है हमको, तो ये हो गया एट मीटर। तो क्या लिखेंगे, मास के जगह वन लिखेंगे, स्पीड के जगह लिखेंगे थ्री, और ये हो गया एट। तो बच्चों क्या होगा ट्वेंटी फोर, आंसर क्या हो गया 24 आंसर हमको दिख रहा है यहाँ पर, 24 ऑप्शन में चेक कीजिए, यस ऑप्शन नंबर 2 पे हम जाएंगे, 24 है। अब चूंकि इसका डायरेक्शन खोजना है तो डायरेक्शन के लिए आप यूज करेंगे वेक्टर फॉर्म। आप जानते हैं आर क्रॉस पी मतलब क्रॉस प्रोडक्ट करना है, आर से पी की तरफ जाना है तो बच्चों आर इसका ये होगा, क्या होगा, ये आर का डायरेक्शन है और ये क्या हो गया, ये पी का डायरेक्शन है, ये मोमेंटम का डायरेक्शन है। तो यहाँ से जाने पे ये सेंस क्या बना, क्लॉकवाइज बना, तो क्लॉकवाइज में क्या होगा, ऐसे ही क्लॉकवाइज में अंदर की तरफ माइनस के माइनस के है ना, माइनस के माइनस के कैप माइनस के कैप हो गया, डायरेक्शन भी आ गया बच्चों, तो रिजल्ट हो गया option number 2। Now question number 47 पे चलिए। When light of frequency twice the threshold is incident on the metal plate, the maximum velocity of emitted electron is v1. When the frequency of incident radiation is increased to 5 times the threshold value, the maximum velocity of emitted electron become v2. तो बच्चों यहाँ पे दोनों वेलोसिटी के बीच में रिलेशन पूछा है कि x कितना होगा। तो इस तरह का फोटो इलेक्ट्रिक में कोई भी सवाल आएगा तो यूज करेंगे आइंस्टाइन का इक्वेशन। बच्चों आइंस्टाइन इक्वेशन क्या था, तो बच्चों maximum kinetic energy is equal to H nu minus work function, ठीक है। तो आप चाहे तो इसको ऐसे भी लिखेंगे H nu is equal to kinetic energy max plus, आप इसको H nu is equal to half M V square, yes आप कर सकते हैं बच्चों, और इसको चाहे H into threshold T H. Now यहाँ पे दोनों ही केसेस में दो स्टेटमेंट है, अपर वाला ऊपर वाला स्टेटमेंट नीचे वाला, दोनों केस में हम यहाँ वैल्यू पुट कर लेंगे और इसको हम सॉल्व कर लेंगे। तो देखो क्या दे रखा है इक्वेशन हमने आपको सिखाया। अब इस इक्वेशन की हेल्प से ये इक्वेशन आ चुका है हम लोग के पास, H nu is equal to H threshold plus half M V square, ठीक है, एम we square. Now पहला वाला केस में ये दे रखा है, ये फ्रीक्वेंसी है, टू टाइम थ्रेशोल्ड पुट करो ये चीज, इसको यहाँ से इधर ले आओ तो ये 1 हो जाएगा। नाउ दूसरे केस में फ्रीक्वेंसी 5 टाइम्स है, फिर इसको यहाँ 4 आएगा, दोनों को डिवाइड कर दो। सो आफ्टर डिवाइडिंग बच्चों हमको वेलोसिटी का रेशियो ऑब्वियस से आता है 1/4, स्क्वायर रूट लेने पे क्या आ जाएगा v two is equal to 2 times of v one, ठीक है। तो कितना हो गया एक्स का वैल्यू 2 आ रहा है, क्या आ रहा है बच्चों 2, ऑप्शन नंबर 3, ऑप्शन नंबर 3 पे जाएंगे हम उसको और टिक कर लेंगे कि option number 3 is our answer. तो ना बच्चों question number 48, hydrogen atoms from excited state comes to the ground by emitting a photon of wavelength, the value of principal quantum number n। देखिए दे रखा है कि हाइड्रोजन एटम एक्साइटेड स्टेट में है, इस स्टेट में यहाँ से ये जंप कर लिया है ग्राउंड स्टेट मतलब 1 में। तो जब ये जंप करता है तो ऑब्वियस बात है यहाँ पे एक फोटोन बाहर आता है, उस फोटोन का लैम्डा दे रखा है बच्चों, ठीक है। तो पूछा है एन क्या होगा, what is the value of n। तो आप इस फॉर्मूला लगाओ, फॉर्मूला क्या है 1 by lambda is equal to R ground state n square. तो बच्चों इसको सॉल्व करेंगे तो one by lambda is equal to R, क्या होगा बच्चा, वन माइनस एन स्क्वायर। ना मल्टीप्लाई कर दीजिए R minus R N square, तो आर बाई एन स्क्वायर एक तरफ ले जाएंगे तो आर माइनस वन बाई लैम्डा हो जाएगा, तो ये होगा लैम्डा माइनस बाई लैम्डा, ठीक है। तो बच्चों क्या आएगा, R by N square minus one by lambda, N square is equal to R lambda, lambda minus one, तो एन रूट अंडर कर लीजिए lambda R, lambda R minus one. तो ये ऑप्शन दिख रहा है बच्चों, ऑप्शन नंबर टू। यस बच्चों, option number two is the correct option. आप इसको आराम से देख लीजिए, फॉर्मूला सिंपल से आप सभी को मालूम होगा, ये फॉर्मूला आपने कितना बार बनाया होगा, तो ये फॉर्मूला आप लगा दीजिए, बना दीजिए। नाउ क्वेश्चन नंबर 49 बच्चों, तो 49 में एक फिगर अवेलेबल है, ऑप्टिक्स का एक सवाल बच्चों दे रखा है, curve surface of plano convex lens of refractive index mu one and plano concave lens, एक है कॉन्वेक्स एक है कॉन्केव, कॉन्केव है ना। तो ये बच्चों है प्लेनो कॉन्वेक्स है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, और ये है आपका प्लेनो कॉन्केव, प्लेनो कॉन्केव है ना। ये आर है, इन्फिनिटी है, और ये म्यू टू है। अब दोनों कांटेक्ट में रखा है बच्चों, दोनों कांटेक्ट में रखा है तो क्या होगा, कांटेक्ट का फॉर्मूला यूज करेंगे, effective focal length of the given system जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला हम लोग लिखेंगे one by effective is equal to, contact में यही होता है one plus F one, one by F two, ये फॉर्मूला। तो ये पूछा है the ratio of the radius of curvature to the focal length of the combined lenses. Yes, combined lens का फोकल लेंथ क्या है, एफ ई है ना, आर, आर बाई एफ ई पूछा है, आर बाई एफ ई कितना होगा ये निकाला। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसका फोकल लेंथ निकालेंगे। तो इसका फोकल लेंथ क्या होगा, one by F is equal to mu by R. इसका लिखिए, ये निगेटिव लिखना है बच्चों, क्यों, क्योंकि ये कॉन्केव है, तो क्या लिखना है, one by F two is equal to minus mu two minus one by R, ठीक है ना। यहाँ वैल्यू पुट किया जाए बच्चों, so one by F is equal to mu one minus one by क्या था, R minus mu two minus one by R. अब इसको बच्चों मैथमेटिक्स कर लीजिए जरा सा, तो mu one minus one minus mu two और ये प्लस वन हो जाएगा, तो बच्चों अब ऐसा ये कैंसिल हो गया, so effective is equal to mu one minus mu two और बच्चों ये आर आ रहा है, R by effective is equal to क्या मिला बच्चों, mu one minus mu two ऐसा। अब इस ऑप्शन को चेक करते हैं, ये ऑप्शन कौन सा दिख रहा है बच्चों, तो ये ऑप्शन दिख रहा है बच्चों, option number two is the correct option. Option two पे जाएंगे, इसको टिक कर लेंगे, mu one minus mu two.
तो बस इसमें जब भी दो लेंस को कांटेक्ट में रखना तो ये फॉर्मूला जरा ध्यान पे रखिएगा और बना दीजिएगा। चलिए बच्चों अब ये जो लास्ट प्रॉब्लम है इसको देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 50 पढ़ते हैं। क्या दे रखा है, 10,000 electrons are passing per minute through a tube of radius 1 centimetre, the resulting current क्या होगा। देखिए the flow of charge is known as current बच्चों, तो डायरेक्ट फॉर्मूला लिखेंगे current is equal to Q by T which is equal to N E by T. अब टाइम का जिक्र है तो टाइम कितना है, 1 मिनट है। अब ये 1 मिनट को बच्चों लिख दीजिए 60 सेकेंड, ठीक है, और बाकी का वैल्यू पुट कर दीजिए, कितना है 0 0 0 है ना, 10,000 into 1.6 ten to power minus nineteen और डिवाइडेड बाय बच्चों यहाँ से डिवाइड कीजिए 60। अब इसको अगर आप डिवाइड करते हैं तो बच्चों ये मिलता है 0.26 into ten to power minus sixteen ampere, ये आ, मिलता है, ये करंट आएगा, स्टैब्लिश होगा। तो ऑप्शन कौन सा सेटिस्फाई कर रहा है, ऑप्शन नंबर 2 पे जाना है, टिक करना ऑप्शन नंबर 2। तो बच्चों इस प्रकार से हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, तो आई होप आपको समझ में आया होगा। Thank you for watching.